ट्रिप सिंचाई में वेंचुरी द्वारा खाद को डाला जाता है, जबकि जहां स्प्रिंकलर प्रणाली का इस्तिमाल किया जाता है, वहां आमतोर पर खाद का छुड़काव नैप सैक्स प्रेयर से होता है, जो असरदार और किफायती नहीं होता है। हाथ से खाद का वितरण भी असमान रूप से होता है, जिसके कारण फसल को अच्छी तरह से पोशन नहीं मिल पाता है। हाथ को बाल्टी से लगातार खीच कर मेन लाइन पाइप के पानी में खाद को मिलाता रहता है। और ये एक मिश्रुन बनाकर पहले से मौझूद भवारू के माध्यम से फसल को पोशन देता है। इन दो वैल्ब की मदद से 20-25 प्रतिशत का परियाप्त दबाव में अंतर बनाकर किसान नियंत्रित मात्रा में खाद या केमिकल का समान रूप से छिड़काव कर सकता है। जिससे खाद सही अनुपात में फसल तक पहुँच जाती है। इसे डिप सी चाई और स्प्रिंकलर सी चाई दोनों प्रणाली में इस्तिमाल किया जा सकता है। इस वैल्व से थ्रोटल का नियंत्रन किया जाता है, जिसकी मदद से जरूरत के अनुरूप पानी और खाद का मिश्रण में लाइन पाइप से फसल तक जाता है। वैंचुरी मैनिफोल्ड देता है किसानों को कई फाइदे, जैसे नैप सैक स्प्रेयर से आजादी, खाद का समान रूप से छड़काब और पैसों व मेहनत की बचत। वैंचुरी मैनिफोल्ड की कार्य प्रणाली को बेहतर रखने के लिए समय समय पर भीतर से स्केलिंग को साफ करते रहना जरूरी है। इसका जीवनकाल तीन से पांक साल तक का है और ये चार अलग मापों में उपलब्द है। अब किसानों को मिलेगी भरपूर पैदावार वैंचुरी मैनिफोल्ड के साथ।